हम बात कर रहे हैं एफएसएल की, फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन की। आज के दिन की बात करें तो स्टॉक में हमको एक परसेंट के ऊपर की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। जब स्टॉक ने बाउंस बैक किया था, आपको याद होगा हमने डिस्कस किया था 220 तक के टारगेट को। 215 216 तक का स्टॉक ने जंप दिखाया, अगेन गिरावट आ रही है, लेकिन इस गिरावट के साथ स्टॉक बाउंस बैक कर सकता है और अपने इस हाई को ब्रेकआउट देता नज़र आ सकता है। क्यों बाउंस बैक कर सकता है, चार्ट पैटर्न हमको क्या दिखा रहा है, इसको हम समझने की और डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। चार्ट पैटर्न की ओर एक नज़र डालें दोस्तों तो देखिए कि एक जंप आया, गिरावट आई, जंप हाई ब्रेकआउट हुआ, गिरावट आई है तो लो ब्रेकडाउन नहीं किया, जंप के साथ हाई ब्रेकआउट, अगेन गिरावट, again jump, high breakout. Stock एक ट्रेंड लाइन में एक अपने चैनल में ट्रेड करता नजर आ रहा है। गिरावट आ रही है 208, जहां रिजेक्शन लिया था इससे पहले, यही इसका सपोर्ट लेवल बनेगा, सपोर्ट लेकर बाउंस बैक दिखा सकता है। अगर 208 का लेवल ब्रेकडाउन हो जाता है तो नेक्स्ट सपोर्ट का काम करेगा 204 और इसका तगड़ा सपोर्ट रहेगा। हम देख सकते हैं जहां से स्टॉक ने इससे पहले सपोर्ट लेके बाउंस बैक किया, अपने हाई को ब्रेकआउट दिया, अगेन गिरावट आई तो सेम सपोर्ट से सपोर्ट लेकर बाउंस बैक हुआ और इस हाई को ब्रेकआउट दिया। 195, 196 का लेवल एक तगड़ा इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। जब तक इसके ऊपर है एफएसएल में अपसाइड के चांस बने हुए। अब गिरावट आई है तो इस वक्त स्टॉक अपने सपोर्ट एरिया में भी है, 208 का जो लेवल है हम देख सकते हैं छोटी मोटी रिकवरी के साथ ही स्टॉक ने क्लोजिंग दिखाई है 208 के सपोर्ट से। तो आप इमीडिएट जो टारगेट बनेगा, इस कैंडल को देखिए जहां से रिजेक्शन फेस किया था 212 का लेवल, इसको ब्रेकआउट कर जाता है तो नेक्स्ट 216 और इस बाउंस बैक के साथ एफएसएल में 220 तक का जंप दिखा सकता है। अगर 220 के लेवल से एफएसएल बड़ा सेलिंग नहीं दिखाता, स्टॉक इसके अपने हाई के आसपास ही 220 के आसपास ही सस्टेन होता है, तो इसके भी ब्रेकआउट के चांस बनेंगे। चार्ट पैटर्न के ऊपर देखो तो लगातार हमको बड़ी बाइंग इसमें देखने के लिए मिल रही है। जितनी बड़ी बाइंग, जितनी हमको इसमें बाइंग देखने के लिए मिल रही है, उतना अभी तक सेलिंग देखने के लिए नहीं मिला। स्टॉक अपने हाई के आसपास है, ब्रेकआउट के चांस बनते। अगर 220 से बड़ा सेलिंग नहीं आता, स्टॉक इसके आसपास ही सस्टेन हो जाता है, इस लो के ऊपर यानी 208 के ऊपर ही सस्टेन होता है, इसको ब्रेकडाउन नहीं करता, तो वैसी कंडीशन में 220 का भी ब्रेकआउट हमको एफएसएल में देखने के लिए मिल सकता है। फिर नेक्स्ट टारगेट बनेगा 224, इसके ब्रेकआउट के बाद फिर 230 तक का जंप स्टॉक दिखा सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।